दोस्तों, अगर आपके फ़ोन में गूगल Play Store Se Facebook app जो है वो डाउनलोड नहीं हो रहा है, आपको कुछ पेंडिंग टाइप से दिखा रहा है या फिर वेटिंग फॉर वाईफाई इस टाइप की कोई प्रॉब्लम्स आ रही हैं और आपके में फेसबुक ऐप जो है वो नहीं इंस्टॉल हो रहा है, तो आप इसको कैसे फिक्स करेंगे ताकि आपके में फेसबुक app download या फिर इंस्टॉल होने लगे। इसके लिए सबसे पहले आपको क्या करना है, अगर आप अपने फ़ोन में मोबाइल डाटा वगैरह यूज़ कर रहे हैं तो आपको देख लेना है कि आपके में नेट स्पीड वगैरह सही आ रही हो। अदरवाइज़ आप यहाँ पे एक बार फ्लाइट मोड ऑन ऑफ कर लीजिए अपने फ़ोन में, ताकि जो क्या कहते हैं सिम एक बार नेटवर्क मतलब रिफ्रेश हो जाएगा और उसके बाद आप चेक करिए। अगर आप वाईफाई यूज़ कर रहे हैं तो आपको ये इंश्योर कर लेना है कि आपके में स्पीड आ रही हो। अगर पुअर कनेक्शन ही होगा तो हो सकता है इसीलिए ना डाउनलोड हो रहा हो, ये आप इंश्योर कर लीजिए। लेकिन अगर आपके में ऐसी कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, वाईफाई भी बढ़िया चल रहा है या फिर मोबाइल डाटा से चला रहे हैं तो मोबाइल डाटा बढ़िया चल रहा है, फिर भी नहीं डाउनलोड हो रहा, तो आपको क्या करना है, आपको यहाँ से बैक कर लेना है। और बैक करने के बाद आपको यहाँ पे जो है अपनी प्रोफाइल वाला ऑप्शन दिखेगा, आइकन, आप इस पर क्लिक करिए। इस पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे एक ऑप्शन दिखेगा मैनेज ऐप्स एंड डिवाइस का, आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे अपडेट्स अवेलेबल का एक ऑप्शन दिखेगा, आपको इस पर क्लिक करना है। और इस पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे ये देख लेना है कि कोई पेंडिंग डाउनलोड तो नहीं है, मतलब ऑलरेडी कोई एप्लीकेशंस डाउनलोड तो नहीं हो रहा है। मान लेते हैं अगर आपके में चार पांच एप्लीकेशन ऑलरेडी जो है पेंडिंग में है और एक कोई डाउनलोड हो रहा है, तो आपके में फेसबुक नहीं डाउनलोड होगा जब तक वो सारे कंप्लीट नहीं हो जाते। तो आप इनको पहले यहाँ पे कंप्लीट हो जाने दीजिए, अगर कोई ऐप डाउनलोड हो रहा है उसके बाद आप Facebook download करिए, आपके में डाउनलोड हो जाएगा, क्योंकि प्ले स्टोर पर आप मल्टीपल ऐप्स को एट the same time नहीं डाउनलोड कर सकते, ठीक है। तो आपको वो पहले यहाँ पे फिनिश हो जाने देना, उसके बाद करना है, या फिर यहाँ पे आप कट कर दीजिए तब डाउनलोड करिए, हो जाएगा। लेकिन अगर आपके में यहाँ पे कोई भी ऐप जो है वो डाउनलोड नहीं हो रहा है तो आपको क्या करना है, आप यहाँ से बैक कर लीजिए और बैक करने के बाद आप फिर से अपनी प्रोफाइल वाले आइकन पे क्लिक करिए और इस पर क्लिक करने के बाद आपको सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग्स में जब आप जाएंगे तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिखेगा नेटवर्क प्रेफरेंसेस का, आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करेंगे तो आपको एक ऑप्शन दिखेगा ऐप डाउनलोड प्रेफरेंस का, आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपको ओवर एनी नेटवर्क का ऑप्शन सेलेक्ट करके डन कर देना है। अगर आपके में ये लगा होगा ओवर वाईफाई ओनली, तो जब आपका फ़ोन वाईफाई वगैरह से कनेक्ट होगा तभी डाउनलोड होगा, और अगर आप मोबाइल डाटा से चला रहे हैं तो आपके में फेसबुक नहीं डाउनलोड होगा। तो आपको ओवर एनी नेटवर्क पर क्लिक करके डन कर देना है। उसके बाद आप जा कर के Facebook download करके देखिए, अगर डाउनलोड होता है तो ठीक है, लेकिन तब भी अगर नहीं डाउनलोड हो रहा तो आपको क्या करना है, आप यहाँ से होम कर लीजिए और अपने फ़ोन में प्ले स्टोर पर थोड़ी देर टैप करिए। टैप करने के बाद आपको एक ऐप इन्फो का ऑप्शन दिखेगा, इस पर क्लिक करिए।
इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिखेगा रिस्ट्रिक्ट डाटा यूसेज का ऑप्शन, आप इस पर क्लिक करिए और यहाँ पे आपको जो है मोबाइल डाटा सेलेक्ट कर लेना है अगर आपके में अनसेलेक्ट है, ठीक है। तो यहाँ पे आप सेलेक्ट करके ओके कर लीजिए। और उसके बाद आपको क्या करना है, आप एक बार यहाँ पे क्लियर डाटा पर क्लिक कर लीजिए और क्लियर कैश कर दीजिए, ठीक है। अगर आपके में बैकग्राउंड में ऐप ओपन है तो आप फोर स्टॉप पे क्लिक करके यहाँ पे ओके कर लीजिए, मतलब ऐप को अपने फोर स्टॉप कर दीजिए। और उसके बाद आप यहाँ पे अपने फ़ोन में प्ले स्टोर खोलिए और Facebook download करिए। आपके में फेसबुक जो है वो डाउनलोड होने लगेगा, आपको कोई भी प्रॉब्लम जो है वो नहीं आएगी। अगर वीडियो से हेल्प हुई हो तो वीडियो को कर दीजिए लाइक, चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब एंड बेल आइकन को प्रेस। ऐसे ही और भी वीडियोस देखने के लिए मैं मिलता हूँ आपसे एक और न्यू वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।